नमस्कार, स्वागत है आपका डॉक्टर साहिब में और मैं हूं आपके साथ सौम्या राठी। इस वक्त मैं बैठी हूं Dr. Sunil Kumar Singh के साथ, जो कि बिहार के सबसे प्रसिद्ध नेत्र चिकित्सकों में से एक हैं। डॉक्टर साहब को आप अक्सर हमारे चैनल पर देखते भी रहते हैं। डॉक्टर साहब से आज हम ये समझने की कोशिश करने वाले हैं कि जब एक व्यक्ति की उम्र बढ़ती है तो आंखों में किन बीमारियों का जो खतरा है वो ज़्यादा बढ़ जाता है। तो सबसे पहले डॉक्टर साहब नमस्कार, स्वागत है आपका। डॉक्टर साहब, बढ़ती उम्र के साथ आंखों में जो समस्याएं हैं वो क्या-क्या बढ़ने लगती है? बढ़ती उम्र के साथ आंखों में क्या समस्याएं जो है वो शुरू हो सकती है?
देखिए, बढ़ती उम्र के साथ कमोबेश सारे ऑर्गन में एजिंग चेंजेस आते हैं जो कि नॉर्मल हैं, डिबिलिटेटिंग डिसेबिलिटी वाली स्तर पे नहीं जाती हैं, लेकिन चेंजेस शुरू हो जाते हैं। निश्चित ही आंखों में भी होता है। अब 40 के आसपास अगर आप आएंगे तो आंखों के मसल कमज़ोर होंगे, तो नज़दीक का चश्मा आपको लगाना पड़ेगा। इसको प्रेस बायोपिया कहते हैं। वो लगाते लगाते 55-60 आते आते वो 2.5 तक जाता है। जब हुआ कि इतना तक आ गया उतना पूरा करने का। नज़दीक में आप देखेंगे लोग, आपके जो भी लोग चश्मा नहीं लगाते हैं, 40 के बाद शुरू करते हैं, पावर बढ़ता जाता है, 55-60 तक आकर के नज़दीक का पावर स्टेबलाइज करता है। नॉर्मल है, एजिंग चेंजेस है, कोई डिजीज़ नहीं है। इसके साथ आप अगर अन्य जो समस्याएं आती हैं उसका असर भी आंख पे आता है। चालीस बुजुर्गों को गेठिए की शिकायत होती है, गेठिया का इफेक्ट आई पर भी है। आई के लैक्राइमल ग्लैंड को अफेक्ट करता है, आंसू कम बनते हैं, ड्राई आई होता है, आंख में सूखता है। तो सूखापन के लिए अगर आपको जाते हैं, एक तो एज के कारण भी आंखों में लैक्राइमल ग्लैंड का सेक्रेशन कम होता है, गेठिया में ज़्यादा होता है, तो आंखों में ड्राई आई होता रहता है, सूखापन। तो ये देखना है कि सूखापन जो है आंख में वो किस ग्रेड का है। अगर सामान्य ग्रेड का है तो आप पानी से आंख धोते हैं, लुब्रिकेटिंग आई ड्रॉप का प्रयोग करते हैं तो ठीक रहते हैं। लेकिन गंभीर अगर समस्या का आई ड्रॉप ड्राई आई हो तो उसके अन्य उपचार करते हैं ताकि आंखें बची रहें, क्योंकि आंखें सूखेंगी तो पुतली में जख्म होगा और समस्याएं आ सकती हैं। तो ये हो गया। फिर आदमी कुछ दवा ज़्यादा खाता है, दवा का भी ड्राई आई सिंड्रोम होता है एक एज के बाद बुजुर्गों में आकर के। और देखेंगे बुजुर्ग में जाने का तो आंखों में आप अगर, तो बुजुर्ग लोगों में आमतौर पे बुजुर्ग नहीं, ब्लड प्रेशर, डायबिटीज़ ज़्यादा होता है, तो डायबिटीज़ के कारण जो डायबिटीज़ जनित अंधत्व भी आंखों में होता है। तो हम ये नहीं कहते बुजुर्ग में, बुजुर्गों में डायबिटीज़ ज़्यादा होता है। तो बुजुर्गों के डायबिटीज़ जब ज़्यादा होता है तो डायबिटिक रेटिनोपैथी, जिसके कारण डायबिटीज़ जनित दृष्टि दोष भी होता है, आंखों में दिक्कत, वो समस्या आती है। जो आप बुजुर्गियत में जाएंगे तो आंखों में Cataract जो सबसे कॉमन होता है, मोतियाबिंद, सारे उम्र के लोगों को होगा ज़रूरी नहीं है, लेकिन उम्र के लोगों में होता है। तो बुजुर्गों को जब आंखों की रोशनी कम हो तो नेत्र चिकित्सक से संपर्क करके करा लें कि कहीं वो मोतियाबिंद तो नहीं। अब मोतियाबिंद अगर होता है तो कोई ख़ास बात नहीं है, क्योंकि मोतियाबिंद का एकमात्र इलाज है ऑपरेशन, और ऑपरेशन करने के बाद मोतियाबिंद के जो कारण रोशनी गई होती है वो लौट के चली आती है। लेकिन धोखा यही होता है कि बुजुर्गों में अगर रोशनी कम होती है तो बुजुर्ग सोचते हैं कि मोतियाबिंद ही है, डॉक्टर को दिखाने में आनाकानी करते हैं, देर करते हैं, और निकलता है वहाँ जाके दूसरी बीमारी। और हर बीमारी में रोशनी लौट आई है कोई ज़रूरी नहीं, Glaucoma भी हो सकता है जो बुजुर्गों में होता है, और Glaucoma से गई हुई रोशनी लौट के नहीं आती है। बुजुर्ग समझते हैं कि ये तो मोतियाबिंद है, निकलता Glaucoma है। तो Glaucoma का भी जांच एक उम्र होने के बाद आप डॉक्टरों से अपना दिखा लें कि हम बुजुर्ग हो गए हैं, मेरी आंख की जांच कर लो, आप मोतियाबिंद कहीं ना हो, डायबिटिक रेटिनोपैथी नहीं हो, Glaucoma नहीं हो, अन्य आंखों में बीमारी तो नहीं हो। तो वो नियमित अंतराल पर बुजुर्गों का आंख का नेत्र जांच करनी चाहिए।
डॉक्टर साहब, अभी जैसा कि आप कह रहे थे कि अक्सर बुजुर्ग हर आंख से जुड़ी समस्या को मोतियाबिंद समझकर इलाज में लापरवाही कर देते हैं, तो बीमारी कुछ और भी निकल सकती है। ऐसे में ऐसे कौन से लक्षण हैं जो अगर बुजुर्गों को अपनी विजन में नजर आए तो उन्हें डॉक्टर से संपर्क कर लेना चाहिए?
देखिए, बुजुर्ग अगर हो रहे हैं आप तो नियमित अंतराल पर नेत्र जांच करा लें, चाहे आप सामान्य आपको हो तो भी आप। लेकिन अगर आपको दृष्टि दोष है, देखने में दिक्कत है, आंखों में दर्द है, आंखों में लाली है, किसी प्रकार की समस्या है, आंखों में सूखापन है, तो आप तो ज़रूर दिखाएं और दिखा करके अपना सारा जांच करा लें, क्योंकि क्योंकि बुजुर्ग होने के कारण बहुत सारी जो बीमारियां होती हैं उसकी रोशनी जो जाती है तो लौट के नहीं आती है। तो नेत्र चिकित्सक देख करके उचित समय पर आपका उपचार करेंगे ताकि आपकी रोशनी जाए ही ना और उम्र भर आपकी रोशनी अच्छी रहे। भले कुछ दवाइयाँ लेनी पड़े, कुछ उपचार कराना पड़े, लेकिन ये फैसला चिकित्सक करेगा और चिकित्सक के पास आप जाते रहिए। मोतियाबिंद के भरोसे कि मोतियाबिंद ही होगा, आपको डैमेज ना करें। और अगर आप बुजुर्ग हैं और आपके आंखों में समस्या है, उसको इग्नोर ना करें और आप एकदम से आप डॉक्टर चिकित्सक के पास जाएं और डिनायल मोड में, लापरवाही के मोड में न रहें, क्योंकि आंख अगर जब तक आप जीवित हैं आपको अच्छा देखना है, एक बहुत ही बड़ा महत्वपूर्ण चीज़ है कि अच्छा देखना। और अच्छे देखने के लिए आप आराम से आप अगर होते हैं तो कुछ एजिंग चेंजेस होता है तो वो हो, आप अपना करने दें। अब मैकुलर डिजेनरेशन होता है, एक उम्र के साथ आंखों के पर्दे में दिक्कत आती है, मैकुलर डिजेनरेशन। आमतौर पर इसका कोई इलाज नहीं है, लेकिन अगर समय पर आप जानें और न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट लेते रहें, विटामिन्स लें, मिनरल्स लें, तो आपको इतना इसका प्रोग्रेस स्लो होगा कि आपका जीवन भर रोशनी अच्छी रहेगी। अब बिना कोई आप हैंडीकैप के अपना जीवन व्यतीत कर सकते हैं।
तो कहने का मतलब है कि कोई भी बीमारी अगर होता है आंखों में, अगर बुजुर्ग हैं तो इन सब बीमारियों को जानें, चिकित्सक को फैसला लेने दें, लापरवाही न करें, इग्नोर न करें, डिनाइल मोड में न रहें, चिकित्सक को सारी बातें खुलकर बताएं। आपके, आपका जीवन, आपका, आपकी आंखें अनमोल हैं ताकि जीवन भर आप अच्छा से देख सकें।
उम्मीद करती हूँ कि डॉक्टर साहब ने जो बातें बताई हैं उन्हें आपने ठीक तरीके से सुना और समझा होगा। और डॉक्टर साहब ने जो कहा है वो बहुत सही कहा है कि डिनायल में ना रहें, चिकित्सक के साथ अपनी बीमारी जो है उसे खुलकर डिस्कस करें और अपने चिकित्सक पर भरोसा रखें और उनके बताए गए इलाज को ज़रूर से ज़रूर अपनाएं, ताकि अगर आपकी आंखों में कोई भी समस्या है वो ठीक इलाज से बिल्कुल आपकी आंखों की जो रोशनी है उसे बचा कर रख पाएँ। इसी के साथ बहुत जल्द मुलाकात होगी डॉक्टर साहेब के अगले एपिसोड में। तब तक के लिए अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। कमेंट सेक्शन में आकर आप हमें ये भी बता सकते हैं कि डॉक्टर साहिब से आपके क्या सवाल है और अगर आप चाहें तो अपनी समस्या हमें मेल पर भी भेज सकते हैं। धन्यवाद।